नमस्कार दोस्तों, मैं Saurabh Kumar Excel की वीडियो में आपका स्वागत करता हूँ। इस वीडियो में आपको wrap text के बारे में बताऊँगा। चलते हैं अपनी Excel सीट पर और वहाँ पर इसे करके देखते हैं। तो ये मेरी Excel सीट है जहाँ पर मैं आपको wrap text के बारे में बताऊँगा। wrap text होता कहाँ है पहले इसको जानते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे अपने रिबन पर होम टैब पर सेंटर में आपका यहाँ पर आ रहा है wrap text. तो wrap text करता क्या है, यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर मैसेज आ रहा है make all content visible within a cell while displaying it on multiple line. मतलब कि बहुत सी लाइनें आपने लिखी हुई हैं, मतलब कि बहुत सा बड़ा text आपका है तो उसको वो एक ही सेल में आपका कन्वर्ट करके दिखा देगा। ठीक है, तो चलो एक बार करके देख लेते हैं। तो जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर मैंने अपना एड्रेस लिखा, जो मेरा एड्रेस काफ़ी बड़ा है तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पर। तो मैं लिखा seven Panchavati Shyamnagar Bodla road Shahganj Agra. Okay, तो आपने देखा यहाँ पर मैंने एड्रेस लिखा है जो काफ़ी बड़ा आ रहा है। यहाँ पर आपका एड्रेस और भी बड़ा हो सकता है। यहाँ पर आपने कुछ ऐसा text लिया है जो काफ़ी बड़ा है, तो उस टाइम आप क्या करेंगे, आप क्या अपने जो भी आपका सेल है उसकी रेंज को आप ड्रैग करेंगे, बढ़ाएँगे, तो आप देखेंगे कुछ इस प्रकार से आपका लगेगा। और आपकी जो भी आपका पेज होगा Excel का, उस पर जो भी आपका फॉर्मेट होगा Excel पर, वो आपका अच्छा भी नहीं दिखेगा। आपके एक ही सेल ने इतनी रेंज ले ली है, बाकी और भी आपको यहाँ पर हेडिंग देनी होती तो आप क्या करते। तो इन सबसे बचने के लिए हम wrap text का यूज करते हैं। तो मैं इसे कंट्रोल जेड करता हूँ, अंडू। अब मान लीजिए मैंने यहाँ पर कुछ और लिखा, तो ऐसे मैंने लिखा learn by watch, L E R learn by watch. Okay, तो आप देखेंगे यहाँ पर जो भी आपने लिखा था अपना एड्रेस वो छुप गया है। तो मैं बता चुका हूँ, या तो आप इसको खींचकर आप देख सकते हैं पूरा, नहीं तो आप क्या करेंगे सेल पर जाएँगे और wrap text पे जाएँगे, तो ये पूरा आपका यहाँ पर इस प्रकार से आ जाएगा। इसी प्रकार से आप इसको भी कर सकते हैं wrap text, तो ये भी आ जाएगा। अब आप देखेंगे ये हमारा नीचे आ रहा है, ठीक है, मतलब कि हमारा अभी बॉटम में है। ओके, तो अब आपको अलाइनमेंट करना है तो वो भी आप कर सकते हो। यहाँ पर अलाइन के टूल्स दे रखे हैं, तो यहाँ पर आपका बॉटम में है, शो हो रहा है येलो येलो, ये भी आपका wrap text हो रहा है येलो येलो, क्योंकि आपने रैप कर चुके हैं। अगर आपने रैप नहीं किया कहीं पर तो यहाँ पर देखो शो नहीं हो रहा है, और आपने यहाँ भी कर दिया तो यहाँ पर भी येलो येलो आने लगा। तो ये येलो जो कलर आ रहा है वो इंडिकेट कर रहा है कि आपने कौन कौन से फंक्शन को यूज किया है। अब आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर बॉटम आ रहा है, तो मैं दोनों सेलेक्ट करूंगा। मैं चाहता हूँ ये मेरा मिडिल में आए तो ये मिडिल में आएगा, टॉप पर आना चाहते हैं टॉप पर भी आ जाएगा, टॉप पर भी आ रहा है ना। इसी प्रकार से आप यहाँ लेफ्ट अलाइन कर सकते हैं, सेंटर अलाइन कर सकते हैं और राइट अलाइन कर सकते हैं।
ओके, तो यहाँ सेंटर रखता हूँ और यहाँ पर भी सेंटर रखता हूँ, तो इस प्रकार से मेरे सामने आ गया। अब आप देखेंगे यहाँ पर कुछ और भी फंक्शन आ रहे हैं, मतलब जो आपकी एरिया आ रही है सेल की, उस एरिया को छोटा बड़ा करना है तो यहाँ से आप बढ़ा सकते हैं, यहाँ से आप घटा भी सकते हैं। ओके, अब मान लीजिए मैंने इसको साइज को थोड़ा और बढ़ा दिया है, जैसे कि मैंने इसको भी बढ़ा दिया। अब यहाँ पर आप देखेंगे ऊपर भी कुछ स्पेस आ रहा है, इस स्पेस को कम करने के लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, सेंटर में जाएंगे, तो ये हमारा इस प्रकार से अपनी एरिया को ठीक से कवर कर लेगा। तो मुझे लगता है आपको, आपको समझ में आया होगा wrap text करता क्या है और किस प्रकार से हमारे ये यूजफुल होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इसमें मैं आपको मर्ज और सेंटर के बारे में बताऊंगा। ओके, अगर हमारी पिछली वीडियो देखनी है तो हम, तो हमारे यूट्यूब चैनल W W dot YouTube dot com slash learn by watch पर जाकर देख सकते हैं। और हमसे कुछ सवाल पूछने हैं तो ask dot learn by watch dot com पर हमसे कुछ भी सवाल पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।